नमस्कार दोस्तों, YouTube channel yoga master Satish में आज आपका पुनः एक बार हार्दिक स्वागत अभिनंदन। तो दोस्तों, मैं आज वीडियो लेकर आया हूं कमर का दर्द के 12 योगासन जो होते हैं वो मैं आपको पूरे योगासन बताऊंगा। और ये जो आपने पूरे 12 योगासन कर लिए तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि 7 दिन के अंदर आपका कमर का दर्द ख़त्म हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों आज कमर के दर्द से बहुत लोग परेशान हैं। कोई भी दर्द है, चाहे घुटने का दर्द है, कमर दर्द है। मैं अब टाइम को ख़राब ना करते हुए आपको सीधा योगा की तरफ लेकर जाता हूं। तो फर्स्ट योगा मैं आपको बताता हूं कमर दर्द के लिए उष्ट्रासन। देखो अब हम उष्ट्रासन कैसे करते हैं। घुटनों के बल आ जाएंगे। यदि किसी के घुटनों में दर्द है तो पैरों के नीचे गद्दी लगा लेंगे और हाथ या तो ऐसे लेके आएंगे या फिर सीधे, और पूरा हमें पीछे की तरफ पूरा झुककर पूरा पीछे देखना है। तो ये जो कमर है ये पूरी खिंच रही है, हमारी कमर के अंदर आराम मिलेगा। अब मैं उसके बाद अगली एक्सरसाइज बताता हूँ आपको। तो साथियों, सबसे पहले हम क्या करेंगे, उल्टे लेट जाएंगे। उल्टे लेटने के बाद में जो अपने हाथ हैं ये ठोड़ी के नीचे हम लगा लेंगे और एक पैर पहले एक पैर से करेंगे, पूरा पैर उठाएंगे और पूरा अपने नितंब के टच करेंगे। ये करना है पहला। उसके बाद हम करेंगे, फिर हम दोनों पैरों को नितंब के टच करेंगे। दोनों पैरों को करो। हमें ये एक्सरसाइज करने में बहुत आराम भी महसूस होता है, मज़े भी आते हैं इस एक्सरसाइज करने में। तो ये हो गई, बहुत आराम मिलेगा ये कमर के अंदर। अब अगली एक्सरसाइज मैं आपको बताता हूँ। भुजंग आसन के अंदर हमें आना है। साथियों, भुजंगासन हाथ चेस्ट के पास लेकर आ जाएंगे और फिर हम पूरा ऊपर उठेंगे। इससे आपके पेट की चर्बी भी ख़त्म होगी, मोटापा भी ख़त्म होगा और किसी के कमर में प्रॉब्लम है वो कमर की दर्द, दर्द में भी हमें रिलीफ मिलेगा। तो इसके पोज करो, शुरुआत में कम करो, फिर 50, 100, 200 जितने आपकी कैपेसिटी उसके अनुसार आप कर सकते हो। उसके बाद में बायां हाथ, बाएं हाथ के ऊपर दाहिना हाथ, और ये हम ठोड़ी के नीचे लेकर आ जाएंगे, ठीक है। फिर हम यहाँ से ऊपर उठेंगे वही भुजंगासन की तरह। तो ये इसमें भी पूरा हमारा पेट की एक्सरसाइज हो रही है, पूरी कमर की खिंचाई हो रही है, पूरी कमर की एक्सरसाइज हो रही है, ठीक है। तो इसको हम करेंगे, ऊपर जाएंगे श्वास लेंगे, नीचे जाएंगे श्वास छोड़ेंगे।
इसको भी आप बाद में पचास, सौ, दो सौ जितना आप चाहो उतना कर सकते हो। अब अगली एक्सरसाइज मैं आपको बताता हूँ। अगली एक्सरसाइज, शोल्डर के पास हाथ रखो और इसके ऊपर पूरा हमें उठकर और जो हमारा अल्टरनेट पैर है शोल्डर के ऊपर से हमें पैर देखना है। देखो कैसे, अब मैं इधर से देख रहा हूँ लेफ्ट साइड से, तो मुझे दाहिना पैर देखना है। अब दूसरी साइड से, अब मैं राइट साइड से जाऊंगा तो मैं लेफ्ट लेग देखूंगा, पूरा उठ के ये इसके पोज करो साथियों। इससे भी हमें कमर दर्द के अंदर राहत मिलेगी। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ, हम जाएंगे अब शलभासन की तरफ। एक एक पैर उठाना है हमें, एक एक पैर उठाना है। अब दूसरा उठाओ, वापस उठाओ, वापस उठाओ। अब दोनों, यदि नहीं उठते हैं तो जांघ के नीचे हाथ का सहारा दे दो। इस पर रुको, कम से कम तीस सेकंड रुकना है। इसके बाद में फिर हम भुजंगासन के अंदर पूरा आगे उठेंगे। ये हो गया। इसके बाद में साथियों लेफ्ट हाथ उठाना है और राइट पैर उठाना है और दूसरा हाथ हमारा पास यहाँ पर जांघ के पास रहेगा। अब दूसरे हाथ से करो। अब राइट हैंड उठाएंगे और लेफ्ट लेग उठाएंगे, ठीक है, हो गया ये। अब उसके बाद में साथियों क्या करेंगे, हाथ रखो, ये हाथ का ऐसे जैसे हम विश्राम स्थिति के अंदर आते हैं ऐसे इसको जॉइंट कर लो और नितंब के ऊपर रखो और आगे और पीछे से दोनों साइड से हमें उठना है, पूरा पूरा ये करना है अगली एक्सरसाइज। उसके बाद में हाथ आगे लेकर आ जाओ, हाथ आगे लेकर, हाथ आगे से हाथ उठाने हैं और पीछे से पैर उठाने हैं हमें। नौका जैसे होती है, नौका स्थिति के अंदर हमें आना है। देखो साथियों, अब मैं आपको बताता हूँ अगला, अगला हम करेंगे धनुरासन। धनुरासन भी कमर का दर्द के लिए रामबाण इलाज है। ये हमें पूरा जैसे धनुष होता है उसकी तरह हमें पूरा उठना है, धनुरासन, ठीक है साथियों। तो साथियों ये तो हो गए थे उल्टे लेट कर।
अब मैं अगले वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा कि हम, क्योंकि ये लंबा वीडियो हो जाएगा इसलिए मैं अगले वीडियो के अंदर सीधा लेटकर जो कमर के व्यायाम हैं वो मैं आपको पूरे बताऊंगा। यदि किसी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे कि सभी को कमर का दर्द का फ़ायदा मिल सके। धन्यवाद।